Giridih के तीसरी थाना पुलिस ने 3 सड़क लुटेरों को गिरफ्तार किया है। गिरफ्तार अपराधियों में तीसरी थाना क्षेत्र के लचकन गांव निवासी नितेश कुमार और सेवा ढाब गांव निवासी लालू कुमार राय और संदीप यादव शामिल हैं। इनके पास से असेंबल किया पिस्तौल के साथ मोबाइल फोन भी बरामद किया गया है। डीएसपी संजय राणा ने बताया कि बीते 5 मार्च को धनवार के डोरंडा निवासी विकास पांडे अपने 2 साथी के साथ गांवा के मालडा से वापस अपने गांव लौट रहा था। इसी क्रम में तीसरी के घंगरीकुरा स्थित अंबा घाटी के समीप तीनों अपराधियों ने पिस्तौल के बल पर विकास पांडे के पास रखे 9,000 रुपए के साथ उसका मोबाइल लूट लिया। चंद घंटे बाद ही गांवा के ही कुमोद सिंह और अभिषेक सिंह से भी 6,700 रुपया लूट कर फरार हो गए। घटना की जानकारी मिलने के बाद तीसरी थाना पुलिस सक्रिय हुई और गुप्त सूचना पर नितेश को दबोचा, जिसकी निशानदेही पर पुलिस ने लालू राय और संदीप यादव को भी गिरफ्तार कर लिया, जबकि एक अपराधी अब भी पुलिस की गिरफ्त से दूर है।
दिनांक 5/3/23 को तीसरी थाना अंतर्गत घंगरीपुरा अम्बा घाटी के पास अज्ञात अपराधकर्मियों ने उस रास्ते से जाने वाले डोरंडा धनवार निवासी विकास कुमार पांडे, उनके अन्य साथी शत्रुघ्न भोक्ता एवं सुरेश कुमार तुरी को रिवाल्वर का भय दिखाकर उनके मोबाइल 9,000 रुपये शत्रुघ्न भोक्ता से 5,000 रुपये एवं छोटा बटन वाला मोबाइल सुरेश कुमार तुरी से और 3,300 रुपये लूट लिए। और कुछ समय के बाद उसी रास्ते से आने वाले एक कुमोद कुमार सिंह एवं अभिषेक कुमार सिंह, उनका भी पीछा करते हुए इन्होंने उनके पास से 2 मोबाइल और 6,700 रुपया छीन लिए, जिसके आधार पर तीसरी थाना कांड संख्या 17/23 दिनांक 6/3/23 धारा 394 भादवी दर्ज किया गया। और इस कांड के त्वरित उद्भेदन के लिए पुलिस अधीक्षक महोदय द्वारा अफसर इंचार्ज के नेतृत्व में एक टीम का गठन किया गया। तीसरी ओसी के नेतृत्व में एक टीम का गठन किया गया और टीम ने बहुत जल्द अनुसंधान कर तकनीकी सूत्रों के आधार पर 4 अपराधकर्मियों में से 3 अपराधकर्मियों की गिरफ्तारी सुनिश्चित की, जिसमें एक अपराधकर्मी है नितेश कुमार पेशर सुखदेव राम साकिन लचकन, दूसरा है लालो कुमार राय पेशर अरुण राय, तीसरा है संदीप कुमार यादव पेशर महेंद्र यादव, दोनों साकिन सेवा ढाब थाना तीसरी।
और इनके पास से एक पल्सर मोटरसाइकिल बरामद हुई बिना नंबर प्लेट का, जिसका इस्तेमाल वो लोग लूट के समय कर रहे थे। और इनके पास लूटे गए 3 मोबाइल भी बरामद हुए। इसके साथ साथ एक देसी कट्टा भी बरामद हुआ। देसी कट्टा के संबंध में एक तीसरी थाना कांड संख्या 2223 दिनांक 16/3/23 धारा 25 1BA/26/35 शस्त्र अधिनियम के अंतर्गत दर्ज किया गया। और इसमें इन तीनों अपराधकर्मियों में नितेश कुमार का आपराधिक इतिहास रहा है। इनके विरुद्ध तीसरी थाना कांड संख्या 8321 और तीसरी थाना कांड संख्या 8821 दर्ज है। एक केस में ये 376 के एक्यूज थे।
News Wing के लिए Giridih से मनोज कुमार पिंटू की रिपोर्ट।
इस नए साल में भी हमारा साथ होगा, दिलों में वही विश्वास होगा, है हमारा वादा, अब बनाएं इंडिया को मजबूत ज्यादा।
Wish you all a very, very happy new year.